ब्रम्हांड के सामने हमारी आउकाद दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं कि ब्रम्हांड के सामने हम इनसान क्या है? क्या है? हम इनसानों की ब्रम्हांड के सामने हैसियत इस वीडियो को देखने के बाद आपका घमंड चूर-चूर हो जाएगा जब आप जानोगे कि ब्रम्हांड कितना बड़ा है और इतने बड़े ब्रम्हांड में हम कहां एकसिस्ट करते हैं या फिर हमारा अस्तित्व इसके सामने कुछ मायने रखता भी है या नहीं जानने के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि हमारी धर्ती पर रहने वाले लोगों की संख्या यानि पूरी धर्ती की पॉपुलेशन लगभग आठ अरब तक पहुँच चुकी है लेकिन धर्ती पर मौजूद ये सभी आठ अरब लोग लॉस एंजलिस जितनी जगह में समा सकते हैं लॉस एंजलिस लगभग तेरह सौ किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है अगर हम बात करें हमारी धर्ती की तो पूरी धर्ती लोस एंजलिस से काफी ज़्यादा बड़ी है हमारी धर्ती का व्यास यानि धर्ती की मोटाई लगभग 13,000 किलोमीटर है वहीं पर चांद का व्यास 3500 किलोमीटर है चांद इतना बड़ा है कि इसके अंदर एक लाख हिमालय जैसे पहाड समा सकते हैं और हमारी धर्ती इतनी बड़ी है कि धर्ती के अंदर चांद जैसे लगभग 50 उपग्रह समा सकते हैं तो आप समझ गए होंगे कि धर्ती कितनी बड़ी है तो दोस्तों, जरा एक बार सोच कर देखिए, धर्ती के सामने हम कहां टिकते हैं? चांग धर्ती से 3,84,000 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है इस दूरी के अंदर सोलर सिस्टम के सभी आठों ग्रह समा सकते हैं अगर हम अपने सूरज की बात करें, तो हमारा सूर्य धर्ती से 15 करोड किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है हमारे सूरज का व्यास लगभग 14,00,000 किलोमीटर है धर्ती के मुकाबले में सूरज इतना बड़ा है कि इसमें 13,00,000 धर्ती समा सकती है यानि सूरज की विशालता की कलपना हम आँख बंद करके भी नहीं कर सकते तो आप सोच लीजिए, हम इनसान सूरज की विशालता के सामने क्या ओकात रखते हैं न सिर्फ इंसान बल्कि सूरज की विशालता के सामने धर्ती और चांद की भी कोई हैसियत नहीं दिखाई देती हमारे सौर मंडल के सबसे विशाल ग्रह जुपिटर के अंदर हमारी धर्ती जैसी 1300 धर्तियां समा सकती हैं और जुपिटर जैसे 1000 ग्रह सूरज के अंदर समा सकते हैं तो दोस्तों सूरज न सिर्फ धर्ती बलकि जुपिटर की आउकाद से भी कई गुना बड़ा है लेकिन उकात की बात करें तो ये तो बस एक शुरुवात है अगर हम बात करें पूरे सौर मंडल की तो हमारे सौर मंडल का व्यास 287 अरब किलोमीटर है इतने बड़े सौर मंडल में हमारे आठों ग्रहों के साथ पांच बॉने ग्रह, लाखों एस्टेरॉइड और करोडो मिटियरॉइट्स मौजूद है सूरज से लेकर नेप्चून तक की दूरी करीब सारहे 4 अरब किलोमीटर है ऐसे में अगर हम सूरज से लेकर नेप्चून तक सूरज की लाइन बनाएं तो इस लाइन में सूरज जैसे लगभग 3,000 सितारे समा जाएंगे तो आप समझ सकते हैं कि सोलर सिस्टम की साइज के सामने सूरज कितना छोटा है अगर प्लूटो से हम सूरज को देखें तो हमारा सूरज प्लूटो से कुछ ऐसा दिखाई देता है हमारा सूरमंडल प्लूटो के बाद भी कई गुना आगे तक फैला हुआ है यहां तक हम देख चुके हैं कि सूरज की साइज भी इतने बड़े सौर मंडल के सामने काफी छोटी पड़ जाती है अगर हम और आगे की बात करें तो सूरज से और भी बड़े तारे अंतरिक्ष में मौजूद है यह है वेगा स्टार जिसका व्यास 38 लाख किलोमीटर है और इसमें सूरज जैसे लगभग 20 तारे समा सकते हैं इससे भी बड़ा तारा है आर्कट्रस जो 3,60 किलोमीटर चौड़ा है इसमें सूरज जैसे 17,000 तारे समा आ जाएंगे और इसके और आगे चलने पर ब्रम्हांड में एक और तारा है रीगेल जिसका व्यास 11 करोड किलोमीटर है इसके अंदर आर्कट्रस जैसे 50 तारे समा जाएंगे और सूरज जैसे 4,85,000 तारे समा जाएंगे अब हम देख पा रहे हैं कि सूरज भी यहां आकर कितना छोटा पड़ रहा है चलिए और आगे चलते हैं ये हैं बीटल जूस जिसका व्यास एक अरब 23 करोड किलोमीटर है इसमें रीगेल जैसे लगभग 1400 तारे समा सकते हैं और सूरज जैसे लगभग 66 करोड तारे समा सकते हैं अब आप सोच लीजिए यहां आकर सूरज भी एक रेत के कण के बराबर लग रहा है इसके आगे हम मिलते हैं VY Kenis Majoris से जिसका व्यास दो अरब किलोमीटर है और इससे भी बढ़ा तारा है यू वाई स्कूटी जिसका व्यास लगभग 2 अरब 40 लाख किलोमीटर है और अब तक का ज्छात सबसे बढ़ा तारा है स्टीफनसन 218 जिसका फैलाव 3 अरब किलोमीटर के बराबर है यानि इस तारे के अंदर सूरज जैसे 9 अरब 83 लाख तारे समा सकते हैं ब्रम्हांड में अब तक इससे बढ़ा कोई सितारा नहीं मिला है और इस तारे के सामने सूरज का अस्तित्व न के बराबर है ऐसे में हम इनसान और हमारी धरती तो इसके सामने कुछ भी नहीं है जरा सोच कर देखिए इस तारे के अंदर धरती का अस्तित्व माइने भी र प्रकाश वर्ष बड़ी है यानि प्रकाश को भी इसे पार करने में चार महीने 26 दिन लगेंगे यह ब्रम्हांड के सबसे विशाल तारे के मुकाबले कितना बड़ा है इस नेबुला के अंदर स्टीफनसन जैसे लगभग 3000 तारे समा जाएंगे और इससे भी बड़ा है जिसक का व्यास 5 प्रकाश वर्ष है यानि प्रकाश को इसे पार करने में 5 साल लगेंगे और इसमें स्टीफनसन जैसे 15,000 तारे रखे जा सकते हैं इससे भी आगे है औरियोन नेबुला जो 24 प्रकाश वर्ष चोड़ा है और इससे आगे हमें मिलता है ओमेगा सेंटोरी कंस्टिल जिसका व्यास 150 प्रकाश वर्ष है और अब तक जिन विशाल कायस और रचनाओं को हमने देखा है उन सब को अपने अंदर समाने वाली इन सबसे करोडों गुना विशाल ये है हमारी आकाश गंगा मिलकी वे यानि मंदाकिनी आकाश गंगा जो की एक लाख प्रकाश वर्ष मीटर पर सेकंड है हमारी इस आकाश गंगा में इस तरह के बड़े बड़े 400 अरब तारे मौजूद है और इतने ही ग्रह इसके अंदर मौजूद है तो यहां आकर आप कल्पना भी नहीं कर सकते कि यह कितनी बड़ी है इसके अंदर हमारी धरती खत्म भी हो जाए तो इतनी विशाल आकाश गंगा को कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला है हमारा सूरज भी खत्म हो जाए तो भी इसे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला ब्रम्हांड का सबसे बड़ा तारा भी खत्म हो जाए तब भी इस पर कोई फर्क नहीं पढ़ेगा लेकिन ब्रम्हांड यहां भी इससे भी आगे चलने पर अगर हम हमारी पडोसी आकाश गंगा एंडरोमीडा की बात करें तो ये हमारी गैलेक्सी से दो गुना बड़ी है इस गैलेक्सी के अंदर 10 खरब तारे मौजूद है अब तक जाने गए सबसे विशाल तारे स्टीफिनसन से इस गैलेक्सी को भर दिया जाए तो इसमें 40,000 खरब-खरब स्टीफिनसन 218 जैसे तारे आ सकते हैं अगर हम और आगे प्रिथवी से 23 करोड प्रकाश वर्ष दूर जाए तो हमें एक और आकाश गंगा मिलती है UGC 2885 गैलेक्सी जो की 4,63,000 प्रकाश वर्ष के व्यास में फैली है यह हमारी गैलेक्सी से 4 गुना बड़ी है और इसमें 50 खरब-तारे मौजूद हो सकते हैं प्रिथवी से 100 करोड प्रकाश वर्ष दूर इससे भी और भयानक और बड़ी गैलेक्सी है IC 1101 गैलेक्सी जो की 40,000,000 प्रकाश वर्ष के व्यास में फैली हुई है और इसमें 1000 खरब-तारे रहते हैं इसके अंदर 30,000 से भी ज्यादा मिल्कीवे गैलेक्सी जैसे आकाश गंगाएं समा सकती हैं और अगर हम इससे आगे चल कर और देखें तो इससे भी ज्यादा बड़ी गैलेक्सी ब्रम्हांड में मौजूद है जिसके सामने मिल्कीवे आकाश गंगा भी कुछ नहीं है पृत्वी से 300 करोड प्रकाश वर्ष दूर ये है अलक्योनियस गैलेक्सी जो की 1,60,000,000 प्रकाश वर्ष जितने व्यास में फैली हुई है इसमें हमारी Milky Way गैलेक्सी जैसी 40 लाक गैलेक्सी समा जाएगी अब हम ब्रम्हांड के काफी बड़े स्केल पर पहुँच चुके हैं जहां हमारी गैलेक्सी जिसकी विशालता की हम कलपना भी नहीं कर सकते वह भी इसके सामने कुछ नहीं है लेकिन अब अगर हम और आगे चलें और पुरे ब्रम्हांड की बात करें तो हमारा पूरा ब्रम्हांड जिसे हमने अब तक उब्जर्व किया है वह 93 अरब प्रकाश वर्ष के व्यास में फैला है और इसके अंदर ऐसी 200 अरब गैलेक्सी मौजूद है और ब्रम्हांड के सामने तो सबसे बड़ी आकाश गंगा, अलकियोनियस गैलेक्सी भी कुछ हैसियत नहीं रखती और जब इतनी बड़ी गैलेक्सी भी ब्रम्हांड के सामने कुछ नहीं है तो सूरज और धर्ती की तो बात ही छोड़ दीजिए और हम, हम तो इसके सामने कहीं नहीं टिकते हमारे जैसे आठ हरब लोग यानि हम सब पृत्वीवासी मिलकर भी ब्रह्मांड के सामने कुछ भी नहीं है बलकि अगर इतने बड़े ब्रह्मांड में कहीं जीवन नहीं है और सिर्फ पृत्वी पर ही जीवन है तो हम इतने बड़े ब्रम्हांड में काफी ज्यादा अकेले है यहाँ पर ब्रम्हांड जो हमारी सोच से भी बड़ा है यह पूरी तरह से वीरान है अगर ऐसा है तो यह काफी डरावना है यह हमें बताता है कि हम कितने अकेले हैं और अगर इसमें जीवन है भी, तब भी, हम कभी इतनी दूर तक एलियन से नहीं मिल सकते, और तब भी हम अकेले हैं इस ब्रह्मांड में, जबकि यह ब्रह्मांड भी यहां आकर नहीं थमता, क्योंकि फिलहाल हमने इससे आगे देखा भी नहीं है, कि ब्रह्मांड का विस्ता और कितना आगे हो सकता है, अगर यह कहीं खत्म होता है, तो उससे आगे भी क्या और ब्रह्मांड है, अगर हां, तो क्या वो हमारे ब्रह्मांड से भी बड़े है, दोस्तों, इस तरह सोचने का कोई अंत नहीं, लेकिन एक बात ता यह है, अब तक ब्रह्मांड की जानी इतने बड़े ब्रम्हांड में हम एक छोटी सी गैलेक्सी मंदाकिनी आकाश कंगा में मौझूद। एक छोटे से सोलर सिस्टम में बसने वाले, एक छोटे से तारे के चारो ओर मौझूद। एक बहुत छोटे से ग्रह परस्थित, काफी छोटे, 200 देशों में रहने वाले, 8 अरब लोगों में, हम में से एक इनसान, इस पूरे ब्रम्हांड के सामने कोई हैसियत नहीं रखता। क्या आपके पास खुद पर घमंड करने के लिए कोई कारण है? किस वजह से आप खुद को स्पेशल समझते हैं? अगर आपके पास ऐसा कोई कारण है, तो हमें बताइए, क्या वजह है कि आप खुद पर घमंड कर सकते हो? आज से साढ़े छे करोड साल पहले धर्ती पर एक ऐसी प्रजाती मौजूद थी, जिसने करीब दस करोड साल तक धर्ती पर राज किया, जो खुद आकार में हमसे कई गुना बड़ी और डोमिनेंट थी, लेकिन सिर्फ एक एस्टिरॉइड ने इस पूरी प्रजाती को खत् दील कर सकता है, तो बताइए क्या कारण है आपके पास, कि आप कुछ स्पेशल हो, कॉमेंट में जरूर बताएं, हम मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए हमारे वीडियोज देखते रहें